Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी मां मंगला गौरी व्रत की कथा। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा, शुरू से लेके आखिरी तक मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो शुरू करते हैं। माँ मंगला गौरी व्रत की कथा। पुराने समय में एक धर्मपाल नाम का सेठ था। उसके पास धन धान्य की कमी नहीं थी, लेकिन उसका वंश बढ़ाने के लिए उसके कोई संतान नहीं थी। इस वजह से सेठ और उसकी पत्नी काफ़ी दुखी रहते थे, जिसके चलते सेठ ने कई जप जप तप ध्यान और अनुष्ठान किए, जिससे देवी प्रसन्न हुई। देवी ने सेठ से मनचाहा वर मांगने को कहा। तब सेठ ने कहा कि मैं सर्वसुखी और धन धान्य से समर्थ हूँ, परंतु मैं संतान सुख से वंचित हूँ। मैं आपसे वंश चलाने के लिए एक पुत्र का वरदान मांगता हूँ। देवी ने कहा, सेठ, तुमने यह बात दुर्लभ वरदान मांगा है, पर तुम्हारे तप से प्रसन्न होकर मैं तुम्हें वरदान तो दे देती हूँ, लेकिन तुम्हारा पुत्र केवल सोलह साल तक ही जीवित रहेगा। यह बात सुनकर सेठ और सेठानी काफ़ी दुखी हुए, लेकिन उन्होंने वरदान स्वीकार कर लिया। देवी देवी के वरदान से सेठानी गर्भवती हुई। उन्होंने एक पुत्र को जन्म दिया। सेठ ने अपने पुत्र का नामकरण संस्कार किया और उसका नाम चिरायु रखा। समय बीतता और गया और सेठ सेठानी का पुत्र की मृत्यु की चिंता सताने लगी। तब किसी विद्वान ने सेठ से कहा कि यदि वह अपने पुत्र का विवाह ऐसी कन्या से करा दे जो मंगला गौरी का व्रत रखती है, इसके फलस्वरूप कन्या के व्रत के फलस्वरूप उसके वर की दीर्घ आयु प्राप्त होगी। सेठ ने विद्वान की बात मानकर पुत्र का विवाह ऐसी कन्या से ही किया जो मंगला गौरी विधि पूर्वक व्रत रखती थी। इसके परिणाम स्वरूप चिरायु का अकाल मृत्यु दोष स्वतः स्वतः ही समाप्त हो गया और राजा का पुत्र नामानुसार चिरायु हो उठा। इस तरह से जो भी स्त्री या कुंवारी कन्या पूरे श्रद्धा भाव से मंगला गौरी व्रत रखती है, उनकी सभी मनो मनोरथ पूर्ण होती है और उनके पति को दीर्घ आयु प्राप्त होती है। माँ मंगला गौरी की जय हो। अगर फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।